सो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से एक नई वीडियो में। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आपने Poco C31 mobile में किसी भी apps को छुपा सकते हो, यानी कि हाइड कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है किस तरीके से apps को हाइड करते हैं और उसको कैसे देखते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप यहाँ पर सब कुछ कर पाओगे। तो इसके लिए गाइज आपको सबसे पहले होम स्क्रीन पर आ जाना है और होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको लॉन्ग प्रेस कर देना है। लॉन्ग प्रेस करने से यहाँ पर देखिए एक सेटिंग का आइकन आ जाएगा, तो सेटिंग पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल रहा है हाइड ऐप आइकन, तो आपको इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना है। जैसे आप इसको इनेबल कर दोगे उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको अपने ऐप ड्रॉअर में आ जाना है। ऐप ड्रॉअर में आने के बाद आपको दो बार यहाँ से साइड में स्वैप करना है बीच की तरफ। तो यहाँ पर मैं दो बार स्वैप कर देता हूँ तो इस तरीके से आ जाता है। यहाँ पर सेट पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने से पहले आपको यहाँ पर स्क्रीन लॉक सेट कर लेना है, तभी यहाँ पर आप ये काम कर पाओगे। तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट बोल रहा कि लगाइए, तो फिंगर मैं अपना लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको अपना पैटर्न बना लेना है, जो भी आप ऐप लॉक का पैटर्न बनाना चाहते हो। तो यहाँ से मैं सिंपल सा एक बना लेता हूँ। उसके बाद फिर से आपको कंफर्म कर देना है इसी तरीके से और ओके कर देना है। अब ओके करने के बाद गाइस ये देखिए अब यहाँ पर ऐड apps का ऑप्शन आ चुका है। तो ऐड apps पर क्लिक करके आप यहाँ से जो है अपने जितने भी apps हैं उनको हाइड कर सकते हो। जैसे कि मैं पबजी को हाइड कर लेता हूँ और यहाँ से मैं जो है आपको एक और ऐप को हाइड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर व्हाट्सएप बिजनेस को मैंने हाइड कर लिया। उसके बाद ऊपर की साइड में यहाँ पर देखिए एक राइट का निशान बना हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये देखिए apps आपके हाइड हाइड हो चुके हैं। अब आप इनको अगर देखोगे ऊपर होम स्क्रीन में तो यहाँ पर कहीं भी आपको ये apps पबजी वगैरह नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अब आपको इनको देखने देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको फिर से यहाँ पर दो बार स्वाइप करना है इधर की तरफ और आपको फिर से अपना पैटर्न डाल देना है। और जैसे ही डालोगे तो यहाँ पर ये आपके apps दिख जाएंगे। अब यहाँ से आप इन apps को यूज कर सकते हो। दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर जो है किसी भी apps को छुपा सकते हो और कैसे उनको देखना है ये भी मैंने आपको बता दिया। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।